नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा शर्मा और आप देख रहे हैं The Fact India. लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ये कविता आप सभी ने सुनी होगी और इस कविता के कई उदाहरण भी देखे होंगे। Alwar की बेटी Devyani पर भी ये कविता सटीक बैठती है। अब सवाल ये कि ऐसा क्यों, तो आपको इसका जवाब भी बताते हैं। दरअसल Devyani ने आईएएस के पांचवें अटेम्प्ट में ग्यारहवीं रैंक हासिल की है। सफलताओं के पीछे कई असफल कहानियां होती है। ऐसी ही कई कहानियों से गुजरी है यूपीएससी topper Devyani. पहले और दूसरे अटेम्प्ट में तो वे प्री भी क्लियर नहीं कर पाई थी। आमतौर पर लोग इसके बाद प्रयास करना छोड़ देते हैं, पर Devyani अपने सपने को हर हाल में साकार करना चाहती थी। एक बार को मन में आया भी कि दूसरे लोग आगे बढ़ चुके हैं, लेकिन फिर दिमाग में आया लक्ष्य बड़ा हो तो संघर्ष भी बड़ा होता है। बस फिर क्या था, तीसरे अटेम्प्ट की तैयारी शुरू कर दी। पर यह कोई फिल्मी कहानी तो है नहीं कि झट से सफलता मिल जाती। तीसरी बार मेंस एग्जाम में फेल हो गई, पर लक्ष्य पर जिसकी नजरें टिक जाती है तो उसे पा लेना थोड़ा सरल हो जाता है। चौथा प्रयास भी किया, इस बार 222वीं रैंक हासिल की, पर परिणाम से खुशी नहीं मिल पाई। तो पांचवा प्रयास किया और सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। देश में ग्यारहवीं रैंक हासिल की। राजस्थान में Devyani पहली और हरियाणा में दूसरी रैंक पर है। Devyani की मोटिवेशन सबसे पहले तो पिता से मिलता था। उनके पिता विनय सिंह हरियाणा में आईएएस है। उनके काम को देख उन्हें लगता था कि एक अधिकारी धरातल पर काफी बदलाव ला सकता है। खुद Devyani का मानना है कि फेल होने पर काफी बुरा लगता है, बहुत दिनों तक डल फील किया जाता है, पर यह चॉइस पर डिपेंड करता है कि आप उसे डलनेस को बरकरार रखना चाहते हैं या अपने लक्ष्य की ओर ध्यान देना चाहते हैं। अगर दिशा सही होती है तो प्रेरणा खुद ब खुद आपके जहन में आ ही जाती है। आजकल तो गरीबी अमीरी का फर्क भी काफी कम हो गया है। इंटरनेट पर सब मटेरियल अवेलेबल है, कोई भी पहले की तुलना में कंटेंट वाइज आसानी से तैयारी कर सकता है। इसके अलावा मोटिवेशन स्टोरीज भी आपके असफल समय में आपकी काफी मदद करती है। खैर, आपको बता दें कि Devyani का मूल गांव नारनौल के पास है। परिवार बहरोड में पंचायत समिति के सामने रहता है और हरियाणा में भी। वे दो बहनें हैं। खैर, Devyani की इस जर्नी से उम्मीद है यूपीएससी की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों को प्रेरणा मिलेगी। नमस्कार।